हेलो गाइस, मेरा नाम है सार्थक एंड स्वागत है दोस्तों आप सबका indian pc setups के एपिसोड नंबर 96 के अंदर। एंड आज के इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग देखने वाले हैं कुछ आप ही लोगों के भेजे यार Moti Party PC setup. So इस वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आएगा, तो यार वीडियो एंड तक देखते रहना। एंड आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सो मेक श्योर कि आप कर ले जल्दी से यार चैनल को सब्सक्राइब। ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आती रहती है और वीडियो को लाइक भी यार कर देना। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जल्दी से करते हैं इस वीडियो को शुरू। अगर आप अपने लिए काफी बढ़िया प्राइसेस के ऊपर Windows 10 या फिर 11 Pro की OEM की या फिर रिटेल की बाय करना चाहते हो तो आप जा सकते हो Grabkeys.in website के ऊपर। एकदम 100% जेन्युइन एंड ट्रस्टेड वेबसाइट है और 100% जेन्युइन कीज आपको यहां पर देखने को मिलती है। आ, बिल्कुल भी यहां पर जो है सेफ नहीं रहता है अगर आप अनएक्टिवेटेड विंडोज यूज करते हो। सो मेक श्योर कि आप अपने लिए एक Windows 10 या फिर 11 का लाइसेंस जरूर बाय कर ले। इस वेबसाइट की जो लिंक है वो मैं नीचे दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर, जाके आप लोग बाय कर सकते हो। इससे पहले कि गाइस सेटअप्स की तरफ बढ़े, एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि गाइस हमारे पास पड़ गई है Moti Party PC setups की काफी ज्यादा भारी शॉर्टेज। यार सेटअप्स ही नहीं है, बजट सेटअप्स तो भाई इतने हैं कि मैं आपको एक साल तक दिखा सकता हूं, इतनी एंट्रीज है मेरे पास। लेकिन यार और लैपटॉप सेटअप्स भी बहुत सारे हैं, लेकिन यार ये Moti Party PC setup वाले जो लोग हैं यार ये अपनी एंट्री सबमिट नहीं करते यार। मतलब क्या हो गया गाइस? ऐसा नहीं है कि हमारा देश गरीब है, लोग लोग Moti Party PC setup बनाते नहीं है। भाई मेरा modxcomputers भी है, ठीक है, हमारा स्टोर है, हम पीसीज बेचते हैं। भाई मैं आपको बताना चाहता हूं जितने छोटे पीसी नहीं बेच बिकते, आजकल लोग बड़े पीसी बनवा रहे हैं ज्यादा, ठीक है, मेरे वो ज्यादा निकलते हैं। तो आप एक चीज समझो, बनवाते हैं लोग, लेकिन पता नहीं किस बात की ऐट है यार, सेटअप नहीं भेजते। यार थोड़ी अपनी ऐट को साइड रखो प्लीज यार, अपने सेटअप सबमिट करो और सोचो कि मेरे पास क्योंकि सेटअप्स है नहीं एक्चुअल में मोटी पार्टी वाले इतने दिखाने के लिए, तो बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आप अपनी एंट्री सबमिट करोगे और वो हमारी वीडियो के अंदर फीचर भी हो जाएगा। तो यार आपको भी मजा आएगा, ठीक है। अपनी सेटअप्स को डेफिनेटली यार हमारे पास सबमिट करिए। नीचे आप जाइए डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा जिसके के अंदर मैंने आपको बढ़िया तरीके से समझा रखा है कि आप कैसे अपनी एंट्रीज को सबमिट कर सकते हो, ठीक है। और बजट कैटेगरी वाले लैपटॉप, gaming लैपटॉप के अगर आपके सेटअप्स हैं तो आप डेफिनेटली हमारे पास अपनी एंट्री को सबमिट कर सकते हो। नीचे आपको लिंक मिलेगा, तो जाओ भाई फटाफट से भर दो। और जिनके पास भी Moti Party PC setups हैं, अच्छे खासे हैं, आपने एक बढ़िया सा बड़ा ग्राफिक्स कार्ड लगा रखा है, बढ़िया महंगा सा सेटअप बना रखा है, तो दिखाओ भाई, जनता को दिखाएंगे, काफी मजा आएगा, आपको भी मजा आएगा आपका सेटअप जब हमारी वीडियो के अंदर दिखेगा। तो जाओ भाई अपनी एंट्रीज को फटाफट से सबमिट करूं, ठीक है। अब बढ़ते गाइस हमारे सेटअप्स की तरफ। तो बढ़ते हैं हमारी सबसे पहली एंट्री की तरफ, जो कि हमको भेजी है राजदीप पाल ने, जो कि है वेस्ट बंगाल से। एंड ये जो है 19 साल की इनकी उम्र है। सेटअप आप इनका यहाँ पर देख सकते हो, एक बेसिक सी डेस्क है जिसके के ऊपर पूरा सेटअप इन्होंने अपना यहाँ पर बना रखा है। एंड सारी चीजों के बारे में बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर इनकी पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज करें इंटेल की तरफ से core i five thirteen six hundred K processor. RAM total यहाँ पर जो है थर्टी टू जीबी यूज कर रहे हैं, सिक्सटीन इंटू टू, जो कि डी डी आर फोर रैम है, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। कॉर्सर की वेंजेंस ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं जोटैक की तरफ से R T X thirty seventy T I Trinity O C वाला वर्जन एंड कैबिनेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से सिक्स नाइनटी एयर एंड बाकी की स्पेसिफिकेशंस आपके सामने हैं, आप यहाँ पर जो है पॉज करके रीड कर सकते हो। पेरिफेरल्स की तरफ बढ़े तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं गीगाबाइट की तरफ से जी ट्वेंटी फोर एफ मॉनिटर, जो कि ten eighty P one sixty five hertz वाला मॉनिटर है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं रेड गियर का शैडो ब्लेड, माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं लॉजिटेक का जी फोर ओ टू एंड यहाँ पर हेडसेट इनके पास एडकॉम का विजन सेवन पॉइंट वन, स्पीकर इनके पास जेब्रॉनिक्स का जेब वंडर बार टेन, यूपीएस भी यहाँ पर एक यूज करते हैं जो कि एपीसी का इलेवन हंड्रेड वी ए वाला यूपीएस है। मेंटेनेंस के बारे में बात करेगा इस तो डेस्क के ऊपर जो है काफी नीट एंड क्लीननेस हमें अक्रॉस पूरे सेटअप में यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और केबल मैनेजमेंट के बारे में बात करें तो बस एक दो वायर्स ही देखने को मिलती है जो कि इनके माउस एंड कीबोर्ड वगैरह की है, एज सच और कुछ क्लटर यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। पीसी के अंदर बात करें तो यहाँ पर भी डिसेंट काम इन्होंने कर रखा है। अब इन्होंने बताया कि हमने सेटअप को यहाँ पर यूज करते हैं वीडियो एडिटिंग करने के लिए, लाइट gaming करने के लिए और थोड़ा बहुत स्टडी पर्पस के हिसाब से अपने पीसी को यहाँ पर यूज करते हैं। तो देखो वीडियो एडिटिंग करनी है, लाइट gaming करनी है, तो उस हिसाब से परफॉर्मेंस इनको डेफिनेटली अच्छी मिल जाती होगी। ऑब्वियसली यार थर्टीन सिक्स हंड्रेड के प्रोसेसर है, thirty seventy Ti graphics card है, तो बड़े आराम से यहाँ पर इनको ये सब काम के लिए परफॉर्मेंस मिल जाती होगी, कोई दिक्कत नहीं आती होगी। अब सजेशंस के बारे में बात करें तो देखो यार मेरे पास है थोड़े बहुत सजेशन। देखो पीसी तो आपने नो डाउट अच्छा बना लिया, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपने थर्टीन सिक्स हंड्रेड के लिया है, जी सीरीज का मदरबोर्ड भी लिया है, तो आई गेस आपने शायद ओवरक्लॉकिंग वगैरह करनी होगी, शायद मे बी इसलिए ले लिया होगा। बाकी आ, मैं आपको बताता हूँ, देखो एक तो सबसे पहले आपको डेस्क की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। ये डेस्क थोड़ी पुरानी हो गई और इसको छोड़ो भाई, हो सकता है इस पर आप पुराना कोई अपना छोटा मोटा पीसी यूज़ करते थे, अब बड़ा सा पीसी लिया है भाई, एक बड़ी सी डेस्क तो डेफिनेटली यार बनती है, ताकि आराम से अच्छे तरीके से आप अपने पीसी को जो है उसके ऊपर रख के अपने सेटअप को जो है पूरा यहाँ पर एंजॉय कर सको। और दूसरी चीज़, आपने जो मॉनिटर यहाँ पर लिया है वो यार मतलब मज़ा नहीं आया। आपने thirty seventy Ti graphics card भी लिया, थर्टीन सिक्स हंड्रेड के प्रोसेसर लिया, अब उस पर बजट खर्च हो गया पूरा या क्या हुआ वो मेरे को नहीं पता, बट आपने मॉनिटर सिर्फ ten eighty P one sixty five hertz का ले लिया, जो कि यार मज़ेदार बात नहीं है। तो कोशिश करो कि यार अपने मॉनिटर को आप अपग्रेड कर पाओ और यहाँ पर कोई टू के का अच्छा सा मॉनिटर लो। और अब तो भाई प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा यार डाउन चल रही है आजकल मॉनिटर की, डेफिनेटली यार एक बढ़िया सी डील उठा सकते हो आप, मतलब बीस इक्कीस हज़ार बाईस हज़ार के आसपास में आपको अच्छे अच्छे मॉनिटर्स यार देखने को मिल जाते हैं, डेफिनेटली कंसिडर आप लोग कर सकते हो। बाकी तो खैर आपका सेटअप ठीक है, एज सच आपको और तो कुछ भी यहाँ पर अपग्रेड वगैरह करने की नीड नहीं है, बस खाली एक मॉनिटर पे थोड़ा सा और अच्छा सा इन्वेस्ट कर सको। और दूसरी चीज टेबल का आप जरूर देखना। बाकी तो आपका सेटअप यार अच्छा था। Thank you so much Rajdeep भाई अपना सेटअप भेजने के लिए। अब बढ़ते गए एंड बात करते हैं हमारी अगली एंट्री के बारे में, जो कि हमको भेजी अधिराज ने, जो कि है थर्टी थ्री इयर्स के रहने वाले हैं आसाम गुवाहाटी से।
और गाइस सेटअप आप इनका यहाँ पर देखो भाई, क्या अल्टीमेट सेटअप हमारे भाई ने यहाँ पर बना रखा है। यार देखते ही मतलब एकदम वाइब सी आ गई। दीवारें भाई एकदम काली कर रखी है हमारे भाई ने और एकदम व्हाइट डेस्क के साथ में काफी तगड़ा लग रहा है भाई ओवरऑल पूरा सेटअप यहाँ पर देखने में। पीसी देखो भाई कहाँ ऊपर को चढ़ा करके हमारे भाई ने यहाँ पर रखा हुआ है, मस्त लग रहा है भाई, कुछ भी कहो पूरा सेटअप। भले ही हमारे भाई का जो पीसी है वो थोड़ा पुराना हो गया है, मतलब स्पेक्स थोड़ी पुरानी हो गई, भाई ने शायद काफी पहले बनवाया होगा। खैर चलो कोई बात नहीं, बात करते हैं इनकी पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज करें एएमडी की तरफ से Ryzen 7 2700X processor, RAM total यहाँ पर जो है सिक्सटीन जीबी यूज करें, जी स्किल की रिपजॉस 5 की सिंगल स्टिक यूज कर रहे हैं जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर G T X ten eighty T I graphics card use कर रहे हैं और कैमरा यहाँ पर यूज कर रहे हैं जेब्रॉनिक्स की हरमस। एंड बाकी जो स्पेक्स यहाँ पर यूज कर रहे हैं वो आपकी स्क्रीन पर है, देख सकते हो। अब पेरिफेरल्स की तरफ बढ़े तो देख सकते हो गाइज इनके पास एक नहीं दो दो मॉनिटर्स हैं यहाँ पर। तो ये अलग-अलग मतलब किस तरह से यूज करते हैं वो तो खैर इन्होंने यहाँ पर नहीं बताया। मॉनिटर आपको मैं बताता हूँ। देखो सबसे पहले तो इनका मॉनिटर है जो कि है एसर का monitor X Z three nine six Q जो कि 38.5 इंचेस का है, 1440p 170 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में यहाँ पर आता है। एंड व्हाइट कलर का मॉनिटर काफी अच्छा भी लगता है यहाँ पर देखने में। एंड जो सेकंड मॉनिटर है इनका वो है एलजी का thirty four W P five hundred जो कि 34 इंचेस का एक ten eighty P ultra wide monitor है जो कि 75 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में यहाँ पर आता है। अच्छा, तो मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि जो इन्होंने अपना लैपटॉप है उसको कनेक्ट करा हुआ है अपने जो अल्ट्रा वाइड वाला मॉनिटर है उससे, और जो अपना पीसी है वो कनेक्ट कर रखा है इन्होंने अपना जो 1440p वाला मॉनिटर ताकि gaming वो उस पर कर पाए। और जो कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं वो कर रहे हैं यूजी का mechanical keyboard, exact model name इन्होंने यहाँ पर नहीं बताया। और एक इनके पास लॉजिटेक का एम के टू फोर्टी वाला कीबोर्ड है। माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं लॉजिटेक का जी थ्री ओ फोर। हेडसेट इनके पास जेब्रॉनिक्स का जेब ब्लेड सोनी के X B nine hundred N. Speaker इनके पास क्रिएटिव पेबल 2.0 वाइट। और बाकी अलग से ये एक डेल का लैपटॉप यूज कर रहे हैं जो कि इन्होंने अपने मॉनिटर से यहाँ पर कनेक्ट कर रखा है। और एक लॉजिटेक का एम के टू फोर्टी वाला कॉम्बो यूज करते हैं जो कि अपने ऑफिस पर्पस के लिए करते हैं। अब मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो अक्रॉस पूरा सेटअप जो है बहुत ज्यादा नीट एंड क्लीन है। और केबल्स के बारे में बात करें तो भाई एज सच कुछ भी फालतू ऐसे कोई केबल वगैरह देखने को नहीं मिलती है इनकी डेस्क के ऊपर, बहुत ही नीट एंड क्लीन ओवरऑल काफी वेल मेंटेन्ड इनका सेटअप है। और वही इनके पीसी के बारे में बात करें तो बहुत ज्यादा क्लोजअप तो शॉर्ट्स हमारे शायद भाई भेजना भूल गए, बट जितना मैं फोटो में देख के समझ पा रहा हूँ कि डिसेंट काम उसके अंदर भी इन्होंने यहाँ पर कर रखा है। अब इन्होंने बताया कि अपने सेटअप को यहाँ पर यूज करते हैं gaming करने के लिए, कोडिंग करने के लिए, कंटेंट देखने के लिए, और ये ये सब काम करते हैं अपने पीसी के ऊपर। ऑफिस वाला जो काम है वो अपने लैपटॉप वाला जो सेटअप है वो उसके ऊपर करते हैं। तो देखो gaming करनी है, कोडिंग करनी है, तो इसके हिसाब से जो इनका पीसी है ten eighty Ti graphics card है और Ryzen seven twenty seven hundred X processor है, तो ये सब काम इनका जो है पीसी बड़े आराम से इनको यहाँ पर करा देता होगा। टेन एटी टी आई ऐसा ग्राफिक्स कार्ड है भाई टू के पर आराम से gaming करा देगा, तो उसके रिगार्डिंग इनको परफॉर्मेंस में gaming में कोई भी दिक्कत नहीं आती होगी। अब बात करें यहाँ पर कुछ सजेशंस के बारे में तो देखो भाई पूरा सेटअप बढ़िया है, बस खाली पीसी के अंदर आपको कुछ दो चार चीजें हैं जो कि आपको डेफिनेटली यहाँ पर मेरे हिसाब से तो यार अपग्रेड करनी चाहिए। एक तो Ryzen seven twenty seven hundred X use कर रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट मदरबोर्ड थोड़ा हल्का उसके साथ में ले लिया है, चलो खैर कोई बात नहीं, अगर ठीक चल रहा है पीसी तो कोई दिक्कत नहीं है। रैम आप यहाँ पर सोलह जीबी की सिंगल स्टिक यूज कर रहे हो, सो uh, मैं रिकमेंड करूंगा कि एक स्टिक और लिया जाए ताकि आपको परफॉर्मेंस डुअल चैनल में चलेगी तो और, और अच्छी आपको देखने को मिलेगी। आप सिक्सटीन जीबी की एक और स्टिक के अंदर यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी इसके अलावा तो खैर पीसी के अंदर और तो कुछ अपग्रेड करने की मेरे हिसाब से तो आ, आपको कोई जरूरत है नहीं, बाकी तो आपका ठीक है। बाकी पूरा सेटअप भी यार काफी अच्छा लग रहा है आपका। कॉमेंट्स में बताओ गाइस इनका सेटअप यार कैसा लग रहा है, मेरे को तो यार काफी पसंद आया। Thank you so much Adhiraj भाई अपना सेटअप भेजने के लिए। बढ़ते गाइस हमारी अगली एंट्री की तरफ, तो ये हमको भेजी है अभी ने, जो कि 19 साल के रहने वाले हैं दिल्ली के, एंड ये स्टूडेंट है। सेटअप आप इनका यहाँ पर देख सकते हो। इनका भी देखने में यार, देखने में बेसिक लगता है बट भाई पीसी इनका जबरदस्त है। देखो सबसे पहले तो देख सकते हो दो टेबल को इन्होंने मिला करके थोड़ा जुगाड़ करके अपनी डेस्क यहाँ पर बना रखी है। पीसी अलग टेबल पे रखा है, मॉनिटर कीबोर्ड माउस अलग टेबल पे रखा है। चलो ठीक है, सब चीज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइस इनकी पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज करें इंटेल की तरफ से core i five fourteen six hundred K processor, RAM total यहाँ पर जो थर्टी टू जीबी यूज करें, टी फोर्स की delta R GB sixteen into two जो कि डी डी आर फाइव है, सिक्स थाउजेंड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। ग्राफिक्स कार्ड गाइस काफी तगड़ा यूज कर रहे हैं, जोटैक की तरफ से R T X thirty eighty T I amp holo black edition यहाँ पर यूज कर रहे हैं। बाकी कैबिनेट इनकी सर्कल की डिफेंडर Z X one and बाकी की स्पेसिफिकेशंस आप पॉज करके यहाँ पर रीड कर सकते हो आपके सामने स्क्रीन पर। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एलजी का ultra gear twenty seven G R seventy five Q B जो कि टू के वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आने वाला gaming मॉनिटर है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज करें गेम डियास का Ares P two R G B and ये कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो होता है तो उसी में कीबोर्ड एंड माउस दोनों हो गया इनका। बाकी हेडसेट के लिए यहाँ पर हाइपर एक्स के क्लाउड ईयरबड्स टू यूज करते हैं, तो मतलब डेडिकेटेड कोई हेडफोन नहीं है, ईयरफोन्स यहाँ पर ये यूज करते हैं और स्पीकर इनके पास है नहीं। बात करते हैं गाइस यहाँ पर अब neat and cleanness and maintenance के बारे में, तो अक्रॉस पूरे सेटअप के अंदर नीट एंड क्लीननेस तो भाई आ, मानना पड़ेगा अच्छी खासी इन्होंने यहाँ पर मेंटेन कर रखी है। और वहीं अगर इनके पीसी के अंदर भी बात करें तो भाई यहाँ पर भी एकदम नीट एंड क्लीन मामला है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, काफी बढ़िया लग रहा है। और केबल्स भी अक्रॉस पूरे सेटअप के अंदर इन्होंने अच्छे तरीके से मेंटेन कर रखी है, तो केबल्स के रिगार्डिंग भी कोई दिक्कत नहीं है। अब इन्होंने बताया कि अपने सेटअप को यहाँ पर यूज करते हैं कोडिंग करने के लिए, ग्राफिक्स डिजाइनिंग के लिए और gaming के लिए, तो उस हिसाब से परफॉर्मेंस भाई अगेन डेफिनेटली यार कोई दिक्कत नहीं आती होगी, बढ़िया परफॉर्मेंस इनको यहाँ पर मिल जाती होगी भाई। जैसे gaming करने, जैसे फोर्टीन सिक्स हंड्रेड के यहाँ पर यूज करें विद थर्टी एट्टी टी आई, भाई gaming एकदम मस्त, भाई टू के पर तो एकदम मस्त चलता होगा इनका पीसी, बढ़िया परफॉर्मेंस इनको ओवरऑल यहाँ पर देखने को मिलती होगी। और जैसे ग्राफिक्स डिजाइनिंग करनी है, कोडिंग करनी है तो नो इश्यूज एट ऑल, अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती होगी। सजेशंस जो मैं अब देना चाहता हूं आपको वो बहुत ही ऑब्वियस है यार, आप सबको पता ही ऑलरेडी। एक तो भाई के पास बढ़िया सी टेबल नहीं है, सो डू मेक श्योर कि आप एक जो है बढ़िया सी टेबल के अंदर इन्वेस्ट करें, एक अच्छी सी टेबल लें, उसके ऊपर अपने पूरे सेटअप को रखें, देखने में तो अच्छा लगेगा ही, प्लस यूज करने में भी आपको काफी मजा आएगा। सेकंड चीज, आप यहाँ पर जो है एक बढ़िया से gaming कीबोर्ड माउस, जो ये कॉम्बो आप यूज कर रहे हो, तो एक बढ़िया से gaming कीबोर्ड एंड एक माउस के अंदर इन्वेस्ट करो, अच्छे से लो, मैकेनिकल gaming कीबोर्ड लो एक, ताकि मजा आए भाई gaming करने में यहाँ पर। और साथ ही साथ में एक हेडसेट के अंदर भी आप इन्वेस्ट करें, एक बढ़िया सा हेडसेट लें कोई, ये ईयरफोन्स वगैरह लगा के भाई फील नहीं आती है। हेडसेट, कीबोर्ड, माउस, पेरिफेरल्स के अंदर इन्वेस्ट करो। बाकी आपका सेटअप जो है काफी अच्छा है, जो नो डाउट स्पेक्स यूज कर रहे हो, जो मॉनिटर यूज कर रहे हो, काफी ज्यादा बढ़िया है। थैंक यू सो मच अभी भाई अपना सेटअप यहाँ पर भेजने के लिए, काफी बढ़िया लगा। बढ़ते गाइस एंड बात करते हैं हमारे लिए एंट्री के बारे में, तो ये हमको भेजी है शौरी ने, जो कि चौदह साल के रहने वाले हैं नोएडा के। एंड गाइस सेटअप आप इनका यहाँ पर देखो भाई, इनका भी अगेन भाई बहुत ही ज्यादा यार प्यारा लग रहा है सेटअप इनका यहाँ पर देखने में। आ, मतलब जो इनकी डेस्क है वो भी यार इन्होंने थोड़ी एल शेप टाइप की है, साइड में इन्होंने नीचे की तरफ आ, कुछ डिस्क है या फिर क्या चीज है वो मेरे को समझ में नहीं आ रहा है इतना, कुछ एनिमे का लग रहा है आई गेस यहाँ पर देख करके क्या चीज है आई पता नहीं यार, आप कमेंट्स में बताओ गाइस ये क्या रखा हुआ है इन्होंने यहाँ पर अपनी डेस्क में। और साइड में इनकी बुक्स वगैरह रखी हुई है नीचे, और बाकी ऊपर इन्होंने अपना सेटअप बना रखा है, काफी बढ़िया लग रहा है देखने में। चलो सब चीज के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइज इनके पीसी की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर इसका इंटेल की तरफ से core i five thirteen five hundred processor, RAM यहाँ पर जो है सोलह जीबी की सिंगल स्टिक का यूज कर रहे हैं, एक्सपीजी की लैंसर जो कि डी डी आर फाइव है, फिफ्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज करें गैलेक्स की तरफ से R T X forty seventy T I E X gamer वाला एडिशन, और कैबिनेट इनके पास लियानली की लैनकुल two one six R G B white. बाकी की स्पेसिफिकेशंस आपके सामने, आप पॉज करके रीड यहाँ पर कर सकते हो। पेरिफेरल्स में यहाँ पर यूज कर रहे हैं मॉनिटर सैमसंग ओडिसी जी फोर जो कि 27 इंचेस का है, टेन एटी पी टू फोर्टी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में यहाँ पर आता है। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहे हैं रेड ड्रैगन का के सिक्स थर्टी, माउस इनके पास लॉजिटेक का G pro X super light, mouse pad यहाँ पर यूज कर रहे हैं लॉजिटेक का जी सिक्स फोर्टी, हेडसेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं हाइपर एक्स के क्लाउड स्टिंगर, स्पीकर इनके पास फिलिप्स के। बात करते गए यहाँ पर मेंटेनेंस के बारे में, सो अक्रॉस पूरे सेटअप के अंदर चाहे नीट एंड क्लीननेस के बारे में बात करें या फिर केबल मैनेजमेंट के बारे में बात करें, चाहे पीसी के बारे में बात हो या फिर डेस्क के ऊपर बात हो, अच्छा काम कर रखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस एक दो केबल्स वही सब देखने को मिलती है, तो नो इश्यूज एट ऑल, काफी अच्छा काम इन्होंने यहाँ पर कर रखा है। अब इन्होंने ये तो नहीं बताया कि अपने पीसी को किस पर्पस के लिए यूज करते हैं, बट uh, मेरे हिसाब से अगर इनको जैसे आई फाइव थर्टीन फाइव हंड्रेड है, फोर्टी सेवेंटी टी आई है, भाई Moti Party PC setup है, तो कोई दिक्कत वाली बात तो आएगी नहीं, चाहे भाई gaming हो, स्ट्रीमिंग हो, एडिटिंग हो, तीनों काम इनका पीसी बड़े आराम से इनको यहाँ पर करा देगा। और जैसे कि इन्होंने टू फोर्टी हर्ट्ज का मॉनिटर यहाँ पर ले रखा है, तो मैं अज्यूम भी करके चल रहा हूँ कि भाई हमारे जो है यहाँ पर gaming ही करते होंगे अपने सेटअप के ऊपर। अच्छा, ये जो आप अपने अपने सेटअप में जो ये पीछे व्हाइट कलर की जो टाइल्स या फिर कुछ इस तरह से पता नहीं क्या लगा रखा है, ये जो भी लगा रखा है काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसके अक्रॉस आपने यहाँ पर जो है एलईडी स्ट्रिप यहाँ पर लगाई है, वो भी यार काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी कूल सा लुक दे रही है आपके सेटअप को, काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर देखने में। अब सजेशंस के बारे में बात करें तो देखो भाई एज सच तो मेरे पास कोई सजेशन नहीं है, पूरे सेटअप मतलब काफ़ी अच्छा है। देखो लुक्स वाइज तो कुछ भी आपको यहाँ पर अपग्रेड वगैरह करने की मेरे हिसाब से तो कोई नीड है नहीं, पूरा सेटअप आपका अच्छा है। बस खाली यहाँ पर एक दो चीज़ है जो कि मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। एक तो आपको अपनी जो रैम है उसको यार अपग्रेड कर लेना चाहिए, थोड़ा सा मतलब अपग्रेड कर लो। अभी सिंगल स्टिक लग रही है, एक और स्टिक लगा लोगे देन डेफिनेटली आपको परफॉर्मेंस के अंदर अच्छा खासा और डिफरेंस देखने को मिलेगा। और बाकी तो इसके अलावा मेरे हिसाब से और तो कुछ आपको अपग्रेड करने की जरूरत है नहीं, बाकी आपका सेटअप यार काफी अच्छा है। आपको कैसा लगा इनका सेटअप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में गाइस जरूर बताना। Thank you so much Shaurya भाई अपना सेटअप सबमिट करने के लिए, काफी बढ़िया लगा। बस तो गाइस यही था हमारे आज की इस वीडियो के अंदर। वीडियो को कैसे लगी नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, हमारे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोस अगर आपको और देखनी हो तो। एंड मिलेंगे ऐसे एक और नई वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के ऐसी टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।